नवश्कार बोलते तारे आप देख रहे हैं आपके साथ मैं हूँ सोना लिठाकुर राशित्पर ने कैसा जरिया है जिसके माध्यम से आने वाले भविश्ची के बारे में जाना जा सकता है तो 14 मार्च का दिन आपका कैसा रहने वाला है जानेंगे और शुरुआत मेश राशि से करेंगे एकदम से बहुत सारी काम का दवाव आ सकता है इससे उठापतक की स्थिती बनी रहेगी काम में उलच कर रह जाएंगे अपनी प्रात्विक्ता को निर्धारित कर लेंगे तो बहतर रहेगा अब मेश राशी वाले जातकों का लखी नंबर अकलर जान लेते हैं आपका लखी नंबर 4 है लखी कलर आपका भूरा है मेश राशी के बाद बात करेंगे व्रिश राशी की कोई चीज बार बार सोचने पर मजबूर करेगी इसको लेकर मांसिक तनाव रहने में प्रबल संभावना है ऐसे में बुद्धी और धैड इसे काम नहीं लिया गया तो स्थिती संभनने के बजाए और बिगड़ जाएगी अब व्रिश राशी वाले जातकों का लखी नमबर अकलर जान लेते हैं आपका लखी नमबर दो है लखी कलर आपका ग्रे है और व्रिश के बाद बात करेंगे मिथुन राशी की और जानेंगे 14 मार्च का दिन मिथुन राशी वाले जातकों के लिए कैसा रहने वाला है बैंक से लोन मिनने में जो समस्या सामने आ रही है वो सुलत सकती है रुकावा धन भी वापस आ सकता है आपके आर्थिक जीवन के लिए शुब संकेत लेकर आया है मितुन राशी वाले जातकों का लखी नमबर और कलर जान लेते हैं आपका लखी नमबर पांच है लखी कलर आपका महरून है लखी नमबर और कलर के बाद बात करेंगे करक राशी की अहंकार को काबू में रखनी की आवशकता है अनिता कुछ अप्रत्यासित घटित हो सकता है आपका अपने भाई बहनों के साथ संबंध भी बिगर सकता है और मन में कटूता का भाव आ सकता है करक राशी वाले जातकों का लखी नंबर अकलर जान लेते हैं आपका लखी नमबर 3 है लखी कलर आपका आस्मानी है और अब बात करेंगे सिंग राशी की जीवन साथी के साथ कही घूमने जाने का प्लैन कर सकते हैं रिष्टों में गहरापन आएगा उसके साथ बैठ कर भविश्य की रणनीती भी बनाई जा सकती है जो दोनों के लिए का कन्या राशी वाले जातकों के लिए कैसा रहने वाला है यदि आप संगल है तो सोशल मीडिया के दोस्त के द्वारा दिल की बात कही जा सकती है आप भी इसको लेकर साकारात्मक रुक रखेंगे और रिष्टों में मजबूती आएगी कन्या राशी वाले जातकों का लखी नमबर साथ है लखी कलर आपका हरा है और अब बात करेंगे तुला राशी की परिवार के सामने एक अलग पहचान बनेगी जो आपके लिए भी लावदाइपसित होगी हाला कि कुछ बातों को लेकर नाकारात्मक रवया रह सकता है लेकिन बुद्धी मता का पडिचे दिया ज जातकों का लखी नमबर अकलर जान लेते हैं आपका लखी नमबर आठ है लखी कलर आपका श्वेथ है और अब बात करेंगे वरिष्टक राशी की काम में सीनियर से बहुत जमेगी जिससे आपको अपने ऑफिस के काम में भी बहुत साहता मिलेगी आगे के लिए मार्ग दर जादातर समय अपने पडिवार के सदस्य के साथ व्यतित होगा घर में आपको लेकर एक साकारात्मक छवी का नर्मान होगा जो आपके लिए साहयक सिध होगी धनु राशी वाले जातकों का लखी नमबर अकलर जान लेते हैं आपका लखी नमबर छे है लखी कलर आपका केसरी है लखी नमबर अकलर के बार बात करेंगे मकर राशी की वेपार के मामलों को लेकर सतर्ता बरते क्योंकि किसी अपनी के द्वारा ही उसमें परेशानी खड़ी करने की भरपूर कोशिश की जाएगी ऐसे में किसी भी नुकसान से बचने के लिए पहले से ही सावधान रहे तो बहतर रहेगा मकर राशी वाले जातकों का लखी नंबर अकलर जान लेते हैं आपका लखी नंबर चार है लखी कलर आपका नीला है और अब बात करेंगे कुम राशी की दिन में बेचैनी का भाव रह सकता है और स्वाभाव में भी चिर्चिरापन हावी रहेगा लेकिन दोपहर होते होते इसमें बदलाव देखनी को मिलेगा किसी से ओक्समिक खुशी मिलेगी जिसे मन शांत होगा कुम राशी वाले जातकों का लखी नमबर आठ है लखी कलर आपका पीला है और अब बात करेंगे अंतिम राशी मीन की स्वास समस्याओं से जूजना पड़ सकता है हाला कि द्रिड इच्छा श्रक्ती से आप इसे माद दे सकते हैं परिवार के किसी और सदसी की तब्यद भी खराब रह सकती है मेन राशी वाले जातकों का लखी नमबर आपकलर जान लेते हैं का लखी नमबर एक है लखी कलर आपका गुलाबी है बोलते तारे में फिल हाल इतना ही नमस्कार